जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 16 दिसंबर 2020। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डेली हमारी करंट अफेयर की वीडियो आती है, उसको आप ज़रूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं जो कि रहेगा आपके लिए एक साल का और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्ज़ामों को। आप इसमें अपनी तैयारी बिल्कुल बेसिक के साथ कर सकते हैं, जहां पर आपको मिलेगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी आप अपना श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, कर्नाटक के किस प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान और कन्नड़ कवि का 84 वर्ष की आयु में उडुपी में निधन हो गया? तो ऐसे कौन से संस्कृत के विद्वान थे और कन्नड़ के कवि थे जिनका कि अभी हाल ही में निधन हुआ है? तो उनका नाम था वंजे गोविंदाचार्य। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की सेना ने सेनाध्यक्ष जनरल, अ, एम नरवाने को गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया है? तो ऐसी कौन सी देश की सेना ने उनको सम्मानित किया है? तो उस देश का नाम है सऊदी अरब। सऊदी अरब ने हाल ही में जो भारतीय सेना के सेना अध्यक्ष हैं, अ, नरवाने, उनको जो है वो गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने फाइजर कोरोना वैक्सीन को आपातकालीन, अ, इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है? तो अमेरिका जो है वो ऐसा देश बन गया है जिसने फाइजर कंपनी की जो कोरोना वैक्सीन है उसको आपातकाल के लिए मंजूरी दे दी है। लेकिन अगर बात करें कि फाइजर कंपनी का पहला कोरोना वैक्सीन का इंजेक्शन कहाँ पे लगा, तो वो लगा है ब्रिटेन में। नेक्स्ट बात करते हैं, कोरोना वायरस के कारण लगाए गए लॉकडाउन की वजह से इस साल कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक उत्सर्जन में कितने प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है? तो सी ओ टू जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड है उसमें जो है वो 7% की गिरावट अभी तक दर्ज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सचिवालय एवं सरकारी कर्मचारियों को टी शर्ट एवं जीन पहनकर दफ्तर में आने पर रोक लगा दी है? तो कौन सी ऐसी राज्य सरकार है जहां पर वे अपनी मर्जी के टी शर्ट और जीन नहीं पहन सकते? तो उस राज्य सरकार का नाम है महाराष्ट्र। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाबर इंडिया लिमिटेड ने किस बॉलीवुड स्टार को डाबर च्यवनप्राश का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो डाबर इंडिया लिमिटेड जो है वो भारत की काफ़ी जानी मानी कंपनी है, तो इन्होंने डाबर च्यवनप्राश का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, तो उनका नाम है अक्षय कुमार। तो ऑप्शन ए का बिल्कुल सही है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन की, किस राज्य सरकार ने राज्य में शादी समारोह के लिए ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है? मतलब कि आपको अगर शादी समारोह करवाना है तो उसके लिए आपको ऑनलाइन जो है वो फॉर्म जो है वो फिलअप करना पड़ेगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको करवानी पड़ेगी। तो उस राज्य का नाम है गुजरात। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 दिसंबर को जो है वो अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस मनाया जाता है। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप हमारा सी एच एस एल और एम टी एस का श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं। की बात करते हैं सी एच एस एल के फॉर्म की, तो बढ़ गई है 19 दिसंबर 2020 अब इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। आप हमारा श्योर बैच जल्दी से जल्दी Vijaypath Defence Education में स्टार्ट कर सकते हैं। हमारा एचपी पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, जो कि रहेगा मिशन 2021 के लिए। सो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।